जय श्री राम जी, आप जी के अपने प्यारे YouTube channel organic roof gardening यानी कि ORPV पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए विषय लेकर आया हूं पछेती तोरी, ओकरा यानी bhindi, ऑफ सीजनल bhindi. अब नवंबर अंत में मैं इस वीडियो को अपलोड करने जा रहा हूं और मेरे को अब तक अपनी bhindi की फसल जो है वो मिल रही है। यह जुलाई 2021 अंत मास की वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूं। बारिशों के दिन थे, उन दिनों में मैंने यह पछेती bhindi, उससे पहले मैंने भिंडियाँ लगाई हुई हैं, दोबारा से पछेती भिंडियों के मैं सीड जो हैं वो सो करने जा रहा हूँ। आ, इसका कभी भी पौध की बजाय इसको हमेशा ही सो करना ज़्यादा लाभदायक रहता है, क्योंकि इसमें जो टैप रूट होती है वो पौध को दोबारा प्लांट करने के टाइम में वो टूट जाती है। यह मैंने सो कर दिए हैं और सो करने के बाद 16 इंची गमलों में मैंने थोड़ा सा ज़्यादा मैं सीड्स लगाता हूँ, उसके बाद जो हेल्दी प्लांट्स होते हैं उनको रख लेते हैं। ये बारिशों के दिन हैं, मैंने इनको ऊपर से ढक दिया है। ढकने के बाद अब मैं आपको दिखाता हूँ कि अब मेरे कितने सुंदर सुंदर जो हैं वो पौधे निकलने आरंभ हो गए हैं। यह देखिए, यह मेरे 16 इंची के गमले हैं। एक एक गमले में मैंने 15-15 20-20 पौधे जो हैं वो एक बार सो किए हैं। इसमें से जो हेल्दी प्लांट्स हैं मैं उनको रखने वाला हूँ। यह देखिए कितने सुंदर सुंदर पौधे निकलने शुरू हो गए हैं। बारिशों के दिन हैं, मैंने इनको अपने पोट्स से जो है टबों से ढका हुआ है। यह देखिए अभी क्योंकि बारिशों के दिन है, अगर ये बारिश सीधी पड़ती रहेगी तो यह सारे जो छोटे पौधे हैं यह गिर जाएंगे और मर जाएंगे। अब यह पौधे बड़े हो गए हैं, अब यह मेरे टबों की सीमा से बाहर हो गए हैं। अब इनको टब प्रोटेक्ट नहीं कर सकते थे तो मैंने एक तरपाल लगाकर इनको ढक दिया है। यह देखिए इस तरीके से मैंने तरपाल लगाकर इनको ढक दिया है, क्योंकि बारिशें आजकल काफ़ी हैं तो ये बारिशों से बचाव के लिए है। आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ क्योंकि मैंने एक एक गमले में काफ़ी पौधे लगाए हुए हैं। यह देखिए, यह जो है ये भी जो आपको छोटा सा हरा पत्ता दिखाई दे रहा है ये ट्रू लीव्स हैं और अब पौधे ने अपनी ग्रोथ लेनी आरंभ कर दी है। अब मेरे को इसमें से कुछ पौधों को कम भी करना है, क्योंकि एक एक गमले में मेरे को 4 या 5 पौधे रखने हैं और बाकी पौधों को मेरे को इसमें से निकाल देना है। यह देखिए, यह जो पौधे मेरे को थोड़ा अनहेल्दी लगे या जो आपस में उलझ रहे थे उन पौधों को मैंने इनमें से निकाल दिया है, ताकि बाकी जो पौधे इसमें रह जाएंगे जो मेरे को रखने हैं वो अच्छे से ग्रोथ ले स-, ले सके, उनका रूट स्ट्रक्चर अच्छे से बन सके। ये देखिए अब यह मेरे पौधे बड़े होने आरंभ हो गए हैं, कितने सुंदर सुंदर पौधे तैयार होने शुरू हो गए हैं। अभी इनमें कोई भी इन्फेक्शन नहीं है। प्लांट लीव्स जो हैं बड़े सुंदर सुंदर लीव्स इसके निकलने आरंभ हुए हुए हैं। यह देखिए, ओकरा एक बहुत ही पौष्टिक सब्जी होती है, इसमें फॉलिक एसिड बहुत मात्रा में होता है। यह देखिए यह देखिए कितने सुंदर सुंदर पौधे तैयार हैं। अभी मेरे bhindi के पौधों के ऊपर जो है ये एफिड्स ने अटैक किया है। ये देखिए ये एफिड्स हैं, इनकी आप पहचान कर लीजिए। एफिड्स को बचाव के लिए मैं इनके ऊपर नीम ऑयल का स्प्रे जो है हफ्ते में दो बार नीम ऑयल का स्प्रे करूँगा। यह मेरा कंटेनर है, इसमें मैंने पच्चीस लीटर इसमें पानी आता है। इसमें मैंने रफली अंदाजे से चालीस एम एल के करीब जो है इसमें नीम ऑयल डाल दिया है। नीम ऑयल डालने के साथ ही मैं इसमें लिक्विड सोप डालने वाला हूँ। नीम ऑयल डाल के चालीस एम एल नीम ऑयल डाल के, और अब मैं इसमें डाल डालने जा रहा हूँ लिक्विड सोप, ताकि जो है वो जो जितने एफिड्स हैं वो अच्छे से वॉश आउट हो जाएं। यह मेरा लिक्विड सोप है, चालीस एम एल मैं डाल चुका हूँ और यह मैंने अब इसके अंदर लिक्विड सोप डालने जा रहा हूँ। यह देखिए, यह पंद्रह एम एल के करीब मैंने इसके अंदर लिक्विड सोप डाल दिया है। लिक्विड सोप डालने के बाद इसमें पानी डालकर इसको मैं अच्छे से हिला दूंगा और जो मेरे प्लांट के ऊपर जो इन्फेक्शन आए हुए हैं, जो मैंने आपको दिखाया है, जो एफिड्स आए हुए हैं, उनको हफ्ते में दो बार नीम ऑयल का स्प्रे मैं करने जा रहा हूँ। ये देखिए, यह जो पत्ते जो इन्फेक्टेड हुए हुए हैं और जो मैंने आपको एफिड्स दिखाए हैं, ये सारे ही इस नीम ऑयल के और लिक्विड सोप के स्प्रे से जो हैं ये सारे के सारे बिल्कुल अच्छे से वॉश हो जाएंगे। पत्तों को पीछे की साइड से भी ज़रूर नीम ऑयल का स्प्रे करें। इनके नीचे की साइड पर बहुत सारे कीटाणु होते हैं। अब इनको समय हो गया है न्यूट्रिशन देने का। आज मैं इनको चूने का पानी देने जा रहा हूँ, कैल्शियम का सोर्स है ये। मैं पनवाड़ी से जो खाने वाला पान होता है वो पान की गुच्छियाँ मंगवा लेता हूँ, उसको लिक्विड को पानी में मिलाकर उसका मैंने कैल्शियम का पानी इसको दे दिया है। और अब मैं इनका इसमें अच्छे सारे अब फ्रूट्स आने हैं, तो अब इनको न्यूट्रिशन की ज़रूरत है। आज मैं इनको पर्याप्त मात्रा में वर्मी कंपोस्ट जो है वो सभी प्लांट्स के अंदर वर्मी कंपोस्ट दे के इसको वाटरिंग कर दूंगा, ताकि जो छोटे छोटे अभी bhindi के फल आने आरंभ हुए हैं वो अच्छे अच्छे फल बन सकें। और एक बार फल लेने के बाद भी दोबारा से भी मैं इसी तरह से करता हूँ, दोबारा से वर्मी कंपोस्ट डाल देता हूँ। आज मैं आपको ये दिखाने जा रहा हूँ कि मैंने अपनी भिंडियाँ हार्वेस्ट की हैं। देखिए कितने अच्छे साइज़ की और कितनी शाइनिंग और कितनी पौष्टिक जो भिंडियाँ हैं वो दिखाई दे रही होंगी आपको। बिल्कुल हेल्दी फ्रूट्स हैं। और मैं वही जो मैं हर बार अपनी वीडियो में कहता हूँ कि ऑर्गेनिक सब्जी उगाएं, ताज़ा सब्जी उगाएं और ताज़ा ही बनाएं भी, फ्रिज में नहीं रखें। जिस दिन आपको सब्जी बनानी है उसी दिन काटें, उसी दिन बना लें, तो उस सब्जी का जो गुण है वो बहुत बढ़ जाता है। यह देखिए कितनी सारी भिंडियाँ मेरी हार्वेस्ट हुई हैं। यह एक ही दिन का मेरा हार्वेस्टिंग है। ये मैंने अब इसको आपको वजन करके दिखाता हूँ, जैसे कि हमेशा ही दिखाता हूँ। इससे मेरा भी उत्साह बढ़ता है और देखने वालों का भी उत्साह बढ़ता है। यह देखिए, यह मैंने अब इसको वजन करने जा रहा हूँ। यह देखिए, यह देखिए आधा किलो के करीब यह भिंडियाँ उतरी हैं। चैनल पर बने रहने के लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद।